हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार एंड welcome to समाधान। तो साथियों, बिहार SSC sachiwalya sahayak परीक्षा 2022 के ऊपर हम लोग आज चर्चा करने वाले हैं। इसमें देखेंगे साथियों कि बहुत सारे जो मित्र थे वो ऑनलाइन आवेदन में कुछ मिस्टेक्स कर दिए हैं। अब चाहे वो फ़ोटो को लेकर के हो मिस्टेक्स या सिग्नेचर को लेकर के हो या फादर्स नेम में मिस्टेक हो, इसके अलावे कैटेगरी में भी बहुत सारे स्टूडेंट ने मिस्टेक्स किया है। तो क्या उनका फॉर्म रद्द होगा या उनको सुधार का मौका मिलेगा? तो इन सब चीज़ों को देखने वाले हैं। और कौन ऐसे गलती हैं जिसकी वजह से लाखों अभ्यर्थी बाहर हो रहे हैं जिनको कोई मौका नहीं मिलेगा, कहीं आप भी उस लिस्ट में शामिल तो नहीं है। तो साथियों, इसको हम लोग ऑफिशियल नोटिफिकेशन से ही क्लियर करेंगे, तब आपका पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा कि आप आवेदन में जो मिस्टेक किए हैं उसके लिए आप बाहर होंगे या आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। तो आइए चलते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे। इसके पहले अगर आप चैनल पर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। अब चलिए मैं लेके चलता हूँ आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन में। तो साथियों देख सकते हैं ये बिहार SSC CGL third का ही नोटिफिकेशन है और इसी में हम आपको एक एक पॉइंट क्लियर करेंगे कि किस मिस्टेक के लिए आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। तो सबसे पहले साथियों यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं कि बहुत सारे मित्र ने अपने कैटेगरी में मिस्टेक कर दिया है। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं, ऑनलाइन आवेदन पत्र में दावा किए गए आरक्षण श्रेणी में किसी भी परिस्थिति में परिवर्तन नहीं किया जाएगा तथा इस संबंध में किसी भी आवेदन पर विचार नहीं किया जाएगा। गलत आरक्षण का दावा करने पर उन्हें अनारक्षित श्रेणी में माना जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका डाउट है कि आपने जिस कैटेगरी के हैं उस कैटेगरी को मिस्टेक से डाल दिए हैं। जैसे मान के चलिए कि अगर बीसी हैं और आपको पता नहीं था, आपने ईबीसी में डाल दिया, बाद में आपको पता चला कि यार मेरा तो कैटेगरी गलत हो गया या किसी और कैटेगरी में आपने डाल दिया है। तो साथियों इसमें आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपका आवेदन रद्द नहीं होगा, लेकिन आपको आरक्षण का लाभ इस पर नहीं मिलेगा और आपको इसमें जो जनरल कैटेगरी से होते हैं उसके अनुसार काउंट किया जाएगा। तो पीटी में तो आपका जो रिजल्ट होगा जिस कैटेगरी में आप डाले हैं तो वो तो आपका वहाँ से हो जाएगा रिजल्ट उसी कैटेगरी में। लेकिन जब आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा साथियों, तो वहाँ पे जब आपका चेक होगा, अगर आपका कैटेगरी में मिस्टेक किए हैं तो फिर वहाँ पे आपका मार्क्स देखा जाएगा कि आपने जनरल कैटेगरी से फाइट किया है या किस कैटेगरी में। अगर आपका मार्क्स जनरल के बराबर होगा तब तो आपको बाहर नहीं किया जाएगा साथियों, लेकिन अगर उससे कम होगा तो आपको उस कंडीशन में बाहर किया जाएगा। तो अगर आप कैटेगरी में मिस्टेक कर दिए हैं और अभी आपको पता चल गया है तो साथियों परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। बस आपको मेहनत ऐसे करना है कि आपका रिजल्ट जनरल कैटेगरी से हो, ताकि आपको वहाँ पे इस मिस्टेक के कारण बाहर ना किया जाए। तो सिंपल सी बात है, इसमें आपको परेशान होने की नहीं ज़रूरत है, आप बाहर नहीं होने वाले हैं, बस आपको जनरल से फाइट करना होगा। अब आगे देख लेते हैं दूसरा जो मिस्टेक है उसके बारे में। अब यहाँ पे दूसरा कंडीशन आता है फ्रेंड्स कि जैसे जो गर्ल्स हैं और ख़ास करके जो जिनका हाल फिलहाल में मैरिज हो गया हो या मतलब पहले भी हो गया है, तो देखिए यहाँ पे क्या कंडीशन है उनका, आरक्षण का दावा करने वाली विवाहित महिलाओं का जाति क्रीमीलेयर रहित प्रमाण पत्र उनके पिता के नाम से एवं पता पर निर्गत होना चाहिए, न कि उनके पति के नाम से एवं पता से। देखिए, यहाँ पे जो विवाहित महिलाओं ने फॉर्म भरा है तो उसमें साथियों बहुत सारे लोगों ने ये मिस्टेक किया है कि जो उनका क्रीमी लेयर का प्रमाण पत्र है, उन्होंने अपने हस्बैंड के यानी पति के नाम से निर्गत करवा लिया है। तो उस कंडीशन में इनको भी आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा साथियों। इनका जो प्रमाण पत्र है तभी इनको लाभ मिलेगा जब इनके फादर के यानी पिता के नाम से होगा। तो इस कंडीशन में भी अगर आपने मिस्टेक ये कर दिया है तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। फ्री माइंड से आप तैयारी कीजिए, लेकिन आपको रिजल्ट जनरल कैटेगरी में फाइट करना पड़ेगा, तभी आपको इससे बाहर नहीं किया जाएगा, वरना आप भी अगर जनरल कैटेगरी में रिजल्ट नहीं ला पाते हैं तो आपको बाहर कर दिया जाएगा मेंस में और पीटी में, दोनों में। तो ये यहाँ से दूसरा मिस्टेक जो है इसके रिगार्डिंग भी आप बाहर नहीं होने वाले हैं, तो बिल्कुल भी आप पैनिक ना हो। आइए आगे बात कर लेते हैं। अगला कंडीशन है फ्रेंड्स की यहाँ पे अभ्यर्थी यह सुनिश्चित करेंगे कि प्रारंभिक परीक्षा के ऑनलाइन आवेदन समर्पित करते समय उनके पास सभी वांछित प्रमाण पत्र एवं अंकपत्र मूल रूप में उपलब्ध हो। देखिए, जब आवेदन की जो अंतिम तिथि था उसके अंदर का ही आपका जो भी डॉक्यूमेंट्स है वो होना चाहिए, वरना आपका फॉर्म जो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन है उस समय आपको रिजेक्ट किया जाएगा। आगे इसमें देख लेते हैं। तो आगे इसमें दिया है साथियों, यहाँ पे देख सकते हैं किसी प्रकार की पैरवी करने या कराने अथवा गलत या अपूर्ण सूचना देने अथवा चयन की प्रक्रिया को किसी प्रकार का अनुचित तरीका अपनाकर नियुक्ति प्रभावित करने का प्रयास करने पर अभ्यर्थियों का अभ्यर्थित्व रद्द कर दिया जाएगा। तो ये देख सकते हैं यहाँ पे। अब देखिए साथियों, यहाँ पे जो एक कंडीशन है इसमें होता क्या है कि एक अभ्यर्थी द्वारा मात्र एक ही ऑनलाइन आवेदन पत्र भरा जा सकता है, लेकिन बहुत सारे अभ्यर्थी एक से अधिक पत्र डाल देते हैं यहाँ पे, जैसे कि उनको कैटेगरी में मिस्टेक कर दिए या कोई मिस्टेक कर दिए, अगर उनको जानकारी नहीं है तो वो करते क्या है फ्रेंड्स की अपना दूसरा फॉर्म को डाल देते हैं। इस कंडीशन में होता क्या है कि जब आपका एडमिट कार्ड जारी होता है तो फॉर्म का स्क्रूटनी होता है साथियों। तो जब स्क्रूटनी किया जाता है और एक ही जो कंडीशन है, एक ही नेम, पता और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन से मल्टीपल फॉर्म मिलते हैं, तो इनको दोबारा रीचेक किया जाता है और उस कंडीशन में सारा डेटा मिलाया जाता है। तब पता चलता है कि अगर एक ही अभ्यर्थी का है तो उस कंडीशन में आपका आवेदन रद्द कर दिया जाता है। इस कंडीशन में आपको कोई चांस नहीं मिलने वाला है साथियों, अगर दो फॉर्म आपने फिल कर दिया है। अब साथियों, जैसा कि यहाँ पे आपका बायोमेट्रिक भी लिया जाएगा, तो जब भी आपका एग्जाम होगा उसमें अच्छे से बायोमेट्रिक दीजिएगा ताकि आपको डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन समय में दिक्कत ना हो, वरना इसकी वजह से भी आपको बाहर किया जा सकता है। यहाँ पे देख सकते हैं आप। अब बात कर लेते हैं साथियों की बहुत सारे फ्रेंड्स कमेंट भी कर रहे थे प्रीवियस वीडियो पे कि उनका जो फ़ोटो का बैकग्राउंड है वो रेड हो गया है या किसी कारण से उन्होंने सिग्नेचर गलत अपलोड कर दिया है। तो उस कंडीशन में साथियों मैं यहाँ पे बता दूँ कि आपका फॉर्म रिजेक्ट नहीं किया जाएगा। अगर रिजेक्ट किया भी जाता है साथियों तो सभी जो अभ्यर्थी हैं अगर मिस्टेक किए हैं ऐसा, तो उनको दोबारा मौका दिया जाएगा कि अपना फ़ोटो दोबारा से अपलोड करें और सिग्नेचर। तो बिल्कुल आप पैनिक ना हो, आपका आवेदन रद्द नहीं किया जाएगा। आइए अब देख लेते हैं जो हाल फिलहाल में इंटर लेवल का रिजल्ट जारी किया गया है उसमें कुछ कंडीशंस है जिसमें स्टूडेंट को बाहर किया गया है, तो किस मिस्टेक के कारण बाहर किया जाए गया है, कहीं आपके साथ भी तो ऐसा नहीं हो, उसको भी देख लेते हैं।
अब आइए दोस्तों, यहाँ पे मैं क्लियर कर दूँ आपको जो हाल ही में रिजल्ट जारी किया गया सत्ताईस तारीख को यहाँ पे देख सकते हैं इंटर लेवल वाला। तो देखिए काउंसलिंग है तो यहाँ पे चौदह हज़ार चार सौ दस कैंडिडेट को मिलाया गया था। काउंसलिंग में उपस्थित अभ्यर्थियों में से न्यूनतम शैक्षिक योग था इंटरमीडिएट या समकक्ष नहीं होने के कारण अयोग्य। देखिए ये लोग के पास इंटरमीडिएट का मार्कशीट नहीं था उस समय, तो ये अट्ठाईस कैंडिडेट को बाहर कर दिया गया है। काउंसलिंग में मूल प्रमाण पत्र, देखिए ओरिजिनल सर्टिफिकेट भी इन लोगों के लिए उपलब्ध नहीं कराया था चार कैंडिडेट ने, तो इनको बाहर कर दिया गया है। लिंक पर देखिए अब गलती क्या होता है साथियों इसमें कि बहुत सारे साथी मिस्टेक कर दिए हैं, चाहे वो मेल हो या फीमेल हो। जैसे कि अगर मेल है और गलती से उसने कैटेगरी अपना फीमेल डाल दिया है, तो देखिए साथियों इसमें आपको कोई दिक्कत होने वाला नहीं है। लेकिन अगर आपने फीमेल डाल दिया है तो देखा जाएगा कि आपका कट ऑफ फीमेल से ज़्यादा है या कम है। अगर आपका फाइनल देखा जाएगा अगर कट ऑफ ज़्यादा है फीमेल से, मेल कैटेगरी में आते हैं, तो आपको इसके लिए बाहर नहीं किया जाएगा साथियों, आपको शामिल कर लिया जाएगा। लेकिन अगर आपका कट ऑफ नंबर कम लाते हैं, मेल कैटेगरी में नहीं ला पाते हैं, तो आपको उस कंडीशन में बाहर कर दिया जाएगा। अब आगे इसमें बात कर ले फ्रेंड्स, यहाँ पे कोटि परिवर्तन, देखिए आपको अगर गलती कैटेगरी डाल दिए हैं तो इस कंडीशन में यहाँ पे दो सौ बारह बाईस कैंडिडेट को बाहर किया गया, लेकिन उसी कंडीशन में आपको बाहर किया जाएगा साथियों। अगर आप जनरल कैटेगरी से कम मार्क्स लाने, ज़्यादा मार्क्स लाने में फेल होते हैं, यानी आपका मार्क्स जनरल कैटेगरी के बराबर नहीं आता है, तो उस कंडीशन में आपको बाहर का रास्ता दिखा दिया जाएगा। अब यहाँ पे बात कर लें फ्रेंड्स की जो काउंसलिंग में उपस्थित अभ्यर्थियों में योग्य पाए गए अभ्यर्थियों में से मेधाक्रम एवं पद प्राथमिकता विकल्प के आधार पर चयनित होने में असफल विद्यार्थियों की सूची यहाँ सबसे ज़्यादा है सत्रह सौ अठहत्तर। ये पता है फ्रेंड्स क्या है, कहने का मतलब कि जैसे कि आपका जब B S S C C G L का पी टी हो जाएगा, उसके बाद मेंस के लिए आवेदन करवाया जाएगा, तो उसमें आपको चॉइस पूछा जाएगा कि आपका कौन से पोस्ट पे क्या प्रेफरेंस है। तो उसमें आप मिस्टेक ये मत करना कि केवल एक पोस्ट देना, जो जो भी पोस्ट के लिए आप एलिजिबल हैं सारे पोस्ट को क्रम वाइज दे दीजिएगा। यहाँ पे ये लोग मिस्टेक ये किए हैं कि केवल एक ही पोस्ट को ये लोग सिलेक्ट किए हैं और उसमें आप इनका कट ऑफ पार नहीं कर पाए हैं, लेकिन दूसरे पोस्ट के लिए एलिजिबल थे बट इनका चॉइस उसमें नहीं डाले थे, जिस कारण से इनको उस सीट पे शामिल नहीं किया गया है और बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट नोटिस था फ्रेंड्स, जिसको हमने नोटिस किया इस नोटिफिकेशन के माध्यम से, और आपको सोचा कि मैं बता दूं, तो आप बिल्कुल पैनिक ना हो। जो भी मैंने मिस्टेक बताया कि इसके लिए आपको बाहर नहीं करने वाला है बिहार SSC, तो आप लोग बिल्कुल तैयारी पर अपने फोकस कीजिए और आप बिल्कुल निश्चिंत रहें, आपका फॉर्म रद्द नहीं किया जाएगा। और उम्मीद करते हैं कि सारा डाउट आपका क्लियर है। अगर डाउट है फिर भी तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, वहाँ से आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए।